Hello everyone, myself Arif Hala. तो दोस्तों chart pattern की सीरीज़ में आज हम बात करेंगे कि ट्रेंड लाइन टूटने से पहले ही हम ये कैसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होगा या नहीं होगा। और उसके अलावा भी ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के बाद भी जब हमें रिटेस्ट पर एंट्री नहीं मिलती, हम जब वेट करते हैं कि हम रिटेस्ट पर एंट्री लेंगे और रिटेस्ट पर हमें एंट्री नहीं मिलती, वहाँ पर स्टॉक इंडेक्स प्रॉपर रिटेस्ट नहीं करता, तो फिर वहाँ पर हमें कैसे एंट्री लेनी है उस चीज़ को भी देखेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों इस तरह का चार्ट जब हमारे सामने आता है तो यहाँ पर हमें प्रिडिक्ट करना होता है कि ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होगा या नहीं होगा। यहाँ पर हमें बाइंग में पोजीशन बनानी है या फिर ट्रेंड लाइन के वहाँ पर रेजिस्टेंस से हमें वहाँ पर शॉर्ट करना है। तो दोस्तों इस चीज़ को हम पहले पार्ट में समझ चुके हैं कि यहाँ से हम कैसे प्रिडिक्ट करेंगे कि ये अब ट्रेंड लाइन को तोड़ देगा या नहीं तोड़ देगा। तो अगर वो पार्ट आपने नहीं देखा तो आप उस पार्ट को ज़रूर देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है। अब दोस्तों शॉर्ट में पहले ये समझ लेते हैं कि यहाँ से हमें कैसे अंदाज़ा मिल गया है कि इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होगा। और उसके अलावा भी दोस्तों एक और नई चीज़ है जो मुझे आपको ट्रेंड लाइन के रिलेटेड बतानी है, जो कि मैंने इस वीडियो में बताई थी, जो हमने ट्रेंड लाइन को पूरी तरीके से समझा था। और रिसेंटली मैंने पावर ऑफ स्टॉक्स का यानी कि सुभाषित सर का जो वीडियो देख रहा था, उस वीडियो में भी उन्होंने इसी पॉइंट को लिया था। सो मुझे अगेन से वो पॉइंट रिवाइंड हुआ कि हाँ, इस बात को हमें ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो दोस्तों जैसा कि हमने पिछले वीडियो में समझा था, लोअर लो लोअर हाई का स्ट्रक्चर बनते हुए आ रहा था। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर ये जो लो बना, फिर अगला लो जो बना ना वो उसके ऊपर बना, यहाँ पर बना, यानी कि हायर लो बना, लोअर लो नहीं बना, जिसे हमने सही तरीके से पार्ट वन में सीख लिया है। तो दोस्तों यहाँ से ही हमें थोड़ा अंदाज़ा मिल जाना चाहिए कि अगर इस स्टॉक को, इंडेक्स को नीचे आना था तो इस लो के नीचे अगला लो बनना चाहिए था, पर इस लो के नीचे अगला लो नहीं बना, तो अब हायर चांस है कि ये ट्रेंड लाइन तोड़ के ऊपर चला जाएगा। पर दोस्तों इतनी बातें काफ़ी नहीं होती, सिर्फ इस डिसीजन पर हम वहाँ पर लॉन्ग में एंट्री नहीं ले सकते, क्योंकि आपको और मुझे हम सबको पता है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है। काफ़ी बार stock index market, stock market काफ़ी बार ना टेक्निकल की इतनी रिस्पेक्ट नहीं करता, तो वो वहाँ पर स्ट्रक्चर बिगड़ भी सकता है। पर हमारे पास अगर ज़्यादा कंफर्मेशन हो तो थोड़े और चांसेस रहते हैं कि ट्रेड हमारे डायरेक्शन में ही जा सकता है। अब दोस्तों मैंने आपको बताया कि सुभाषित सर के वीडियो से जो पॉइंट मुझे रिवाइंड हुआ, जो हमने ट्रेंड लाइन में सीखा था, तो ये है कि आप देखिए ऊपर मैंने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी है। अब आप दोस्तों यहाँ पर देखिए कितने पॉइंट टच हो रहे हैं। दोस्तों ये एक दो तीन एंड मोस्ट ऑफ चौथा पॉइंट टच होने वाला है, चौथा पॉइंट आ रहा है टच होने के लिए। तो दोस्तों मुझे ये पॉइंट रिवाइंड हुआ कि चौथा पॉइंट जब भी टच होता है, चौथा या पांचवा, तो तब हायर चांस है कि वो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो जाएगा। यहाँ पर ऊपर की तरफ हो जाएगा। ट्रेंड लाइन अगर नीचे होती कुछ इस तरह तो नीचे की तरफ हो जाता। चौथा या पांचवें पॉइंट में वहाँ पर उस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो जाता है, ज़्यादातर ऐसा होता है। ये मत मान लेना कि हर बार ऐसा ही होगा, पर ज़्यादातर ये देखने को मिला है कि चौथे या पाँचवें पॉइंट में वहाँ पर उस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो जाता है। तो एक तो यहाँ पर ये चौथी बार टच करने आ रहा है तो हमें थोड़ी ये उम्मीद है कि हाँ ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो जाएगा। दूसरा देखिए इसने एक हायर लो बना दिया है, लोअर लो के बदले हायर लो बना दिया है। तो दो पॉइंट यहाँ पर हमें मिलते हैं कि हाँ यहाँ से एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होना चाहिए। अब मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि ब्रेकआउट के पहले ही आप वहाँ पर बाय करके बैठ जाइए, पर आप अपने माइंडसेट को क्लियर रख सकते हैं कि अब आपको यहाँ पर शॉर्ट नहीं करना है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर ट्रेंड लाइन पर आ गया, ट्रेंड लाइन का यहाँ पर रेसिस्टेंस है, तो यहाँ पर वो शॉर्ट कर देंगे कि यहाँ से नीचे आया, यहाँ से नीचे आया, यहाँ से नीचे आया, तो अब यहाँ से भी नीचे आना चाहिए, पर इतना काफ़ी नहीं होता, बाकी के सारे पॉइंट भी देखने होते हैं। जैसे कि हायर लो को हमने देखा, ट्रेंड लाइन का चौथा पॉइंट चल रहा है वो हमने देखा, तो ब्लाइंडली वहाँ पर सेल नहीं कर देना है, हमें वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए हमें दो पॉइंट मिल गए हैं कि ब्रेकआउट हो सकता है। एक तो चौथी बार ये ट्रेंड लाइन को टच करने जा रहा है और दूसरा एक हायर लो बन गया है, तो दो पॉइंट है हमारे पास के ब्रेकआउट हो सकता है। अब जो कोई भी बहुत ही रिस्की ट्रेडर है वो ये कहता है कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरा अगर यहाँ पर स्टॉप लॉस चला जाता है तो मुझे जल्दी एंट्री लेनी है। तो ये जो लास्ट स्विंग लो है इसका स्टॉप लॉस लेकर, ये जो हैमर बनी है इसका स्टॉप लॉस लेकर वो ऊपर की तरफ लॉन्ग कर सकता है, वो कॉल बाय कर सकता है, पुट सेल कर सकता है, फ्यूचर बाय कर सकता है, कुछ भी वो करना चाहता है। हाँ, पर वो इस बात के लिए तैयार होना चाहिए कि मेरा इतने पॉइंट का स्टॉप लॉस यहाँ पर जाएगा, मान लीजिए 20-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस है मेरा जाएगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर मैं गलत चाहता हूँ मैं स्टॉप लॉस देकर चला आऊँगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वो रिस्की ट्रेडर यहाँ पर एंटर कर सकता है। अदरवाइज बाकी के जो सेफ ट्रेडर है, जो कंफर्मेशन लेके चलना चाहते हैं, उन्हें मैं बिल्कुल ये सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप ब्रेकआउट के पहले ही वहाँ पर ट्रेड लेकर बैठ जाओ। और कल के वीडियो में मतलब कि पार्ट वन में जो हमने सीखा था कि ब्रेकआउट होने के बाद भी जो लास्ट स्विंग हाई होता है वो भी टूटना चाहिए, उसके बाद ही प्रॉपर रिटेस्ट के बाद ही हमें एंट्री मिलती है, तो हमें तभी एंट्री लेनी चाहिए। पर जो रिस्की ट्रेडर है उसके पास ये दो कंफर्मेशन है कि हाँ ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो सकता है, तो वो यहाँ पर ट्रेड ले सकता है जो स्टॉप लॉस देने के लिए तैयार है। अब दोस्तों अगर इस चीज़ को हमने समझ लिया हो तो उसके बाद इस चार्ट में आगे क्या हुआ वो देखते हैं और आगे हमारा प्लान क्या होना चाहिए अगर हमें वहाँ पर एंट्री लेनी है तो। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो गया, मतलब हमारा प्रिडिक्शन कुछ सही निकला और कैंडल स्टिक्स ने यहाँ पर ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया, एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कैंडल स्टिक बनी जिसने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया। अब दोस्तों इसके ऊपर हमें ट्रेड कैसे लेना होता है, क्या हमें तुरंत ही वहाँ पर एग्रेसिव बाइंग कर लेनी चाहिए? तो जैसा कि मैंने कहा जो रिस्की ट्रेडर है वो यहाँ पर स्टॉप लॉस लेकर अग्रेसिव बाइंग कर सकता है, तो उसे कुछ ना कुछ स्कैल्पिंग में पॉइंट वहाँ पर इमीडिएट मिल सकते हैं। पर जो वहाँ पर कुछ कंफर्मेशन के साथ वहाँ पर ट्रेड करना चाहता है उसे रिटेस्ट का वेट करना चाहिए। अब जैसा कि हमने पार्ट वन में बात की थी कि हर बार रिटेस्ट हो वो ज़रूरी नहीं है, पर काफ़ी बार होता है। तो अगर हमने इस अपॉर्चुनिटी को मिस कर दिया है तो अब हमारे पास रिटेस्ट का वेट करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि अगर यहाँ से हम चढ़ गए इस ट्रेड में तो हो सकता है कि रिटेस्ट करने के लिए नीचे आए और वहाँ पर हमारा लॉस हो जाए, शायद वहाँ से हम अपनी पोजीशन को एग्जिट कर दें, देन वो फिर ऊपर चला जाए, तो दोनों में से कहीं भी नहीं रहेंगे हम, सही ट्रेड लेकर भी वहाँ पर लॉस बुक करके निकल सकते हैं।
तो अब दोस्तों देखते हैं कि आगे के चार्ट में यहाँ पर क्या हुआ। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए एज पर टेक्निकल इसे ना इस ट्रेंड लाइन पर एक बार टच करना चाहिए, यानी कि रिटेस्ट करना चाहिए। हम उसी का वेट कर रहे थे कि वहाँ पर हम एंट्री लेंगे, पर आप देखिए बीच में एक ही रेड कैंडल बनी और रिटेस्ट नहीं हुआ, थोड़ा सा ही नीचे आया और फिर वहाँ से ऊपर जाने लगा। तो यहाँ पर हमें रिटेस्ट मिला ही नहीं कि हम वहाँ पर एंट्री कर पाते। तो अब दोस्तों हमारा क्या एक्शन होना चाहिए, अब हम यहाँ पर ट्रेड कैसे लेना चाहिए। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक छोटा सा स्विंग लो इसने बना दिया है इस हैमर कैंडल के साथ। तो अब दोस्तों अगर हमें यहाँ पर बाइंग करनी है ना, तो इस कैंडल पर बाइंग कर सकते हैं और इस कैंडल का स्टॉप लॉस यानी कि ये लास्ट स्विंग लो है, इस कैंडल के स्टॉप लॉस के साथ हम वहाँ पर एंट्री ले सकते हैं बाइंग साइड यानी कि लॉन्ग की तरफ। और ज़्यादा कंफर्मेशन चाहिए तो ये जो इसने ये स्विंग हाई बनाया था ना, ये रेड कैंडल वाला, अगर ये क्रॉस कर देता है ना तो उसके बाद एंट्री ले लो और आप अपना स्टॉप लॉस इसी कैंडल के, ये लास्ट स्विंग लो है, इसी कैंडल के नीचे रख के आप यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं। अगर ये रिटेस्ट नहीं करता, अगर ये रिटेस्ट नहीं भी करेगा ना, रिटेस्ट करने का मतलब यहाँ पर लास्ट पॉइंट पर आना चाहिए, अगर ये रिटेस्ट नहीं भी करेगा ना तो थोड़ा बहुत तो वो स्विंग लो बनाएगा ही। तो जो लास्ट स्विंग लो बना होगा ना, उस तो उस लास्ट स्विंग लो का स्टॉप लॉस लेकर वहाँ पर आपको एंट्री ले लेनी है। अब इस अब ज़रूरी नहीं है कि वो ऊपर ही जाता रहेगा, वो दोस्तों रिवर्स होकर नीचे भी आ सकता है, क्योंकि अनप्रिडिक्टेबल है, आपको पता है कुछ भी कभी भी हो सकता है, पर हमें टेक्निकल के हिसाब से चलना होता है, हमें जो टेक्निकल में दिखता है वो उस हिसाब से हमें वहाँ पर जाना होता है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि इस चार्ट में आगे क्या हुआ। यहाँ पर देखिए आप, ये लास्ट स्विंग लो बना के ऊपर की तरफ ही जाने लगा, मतलब नहीं हमने यहाँ पर जो स्टॉप लॉस सेट किया था हमारा, हमने डिसाइड किया था कि यहाँ का स्टॉप लॉस लेकर हम वहाँ पर बाइंग में पोजीशन फिर से बना सकते हैं। तो अब देखिए उसी तरह उसने काम किया है ना, आपको ऊपर रेजिस्टेंस दिख रहे होंगे, उस हिसाब से आपको अपने टारगेट को सेट कर देना है। अब दोस्तों इसी चार्ट में एक और बहुत ही ज़रूरी चीज़ को हमें समझना है, जहां पर एक बार हमारा स्टॉप लॉस भी हिट हो सकता है, क्योंकि टेक्निकल के हिसाब से तो हम सही थे, पर वहां पर स्टॉप लॉस हिट हुआ है, मतलब कि ट्रेड नहीं लिया था, हुआ नहीं है, मतलब कि अगर ट्रेड लेते ना तो वहां पर स्टॉप लॉस हिट हो सकता था, उसमें हमारी या कोई गलती नहीं थी वहाँ पर, पर टेक्निकल की गलती थी, क्योंकि टेक्निकल को जैसे काम करना चाहिए था उसने वैसे काम नहीं किया। मैं आपको वो चार्ट दिखा देता हूँ, पर उसे हम पार्ट थ्री में समझेंगे, क्योंकि इस वीडियो में ही समझा तो ये मतलब बहुत ही लॉन्ग वीडियो बन जाएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, उसके बाद वो हायर हाई हायर लो बनाते हुए ऊपर ही जाता रहा। दोस्तों ये जो आपको एक बॉक्स दिख रहा है, यहाँ पर एक पॉइंट समझने वाला है, जहाँ पर हमारा टेक्निकल के हिसाब से स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। मतलब टेक्निकली हमें ये लगता है कि अब इसे नीचे आना चाहिए, पर फिर भी ये ऊपर चला गया, तो वहाँ पर हमारी कोई गलती नहीं होती है। वो पॉइंट को हम आगे के पार्ट में समझेंगे। सो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, एंड I hope दोस्तों you like this video.